नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों SSC सीजीएल का वैकेंसी आ चुका है दोस्तों, और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे SSC सीजीएल में कौन-कौन से पोस्ट है और किस पोस्ट में कितना सैलरी मिलता है, खासकर इसी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। तो चलिए दोस्तों देखेंगे कि इसमें SSC सीजीएल का जो 20,000 वैकेंसी आया है इसमें किन-किन पदों की वैकेंसी है, कौन-कौन से पोस्ट है और किस पोस्ट में कितनी सैलरी मिलती है। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं।
तो दोस्तों ये है सेंट्रल SSC यानी SSC सीजीएल का जो वैकेंसी आया है उसका नोटिफिकेशन दोस्तों एक तरह से जारी हो गया है, ठीक है। और इसमें देखिए अगर जिन लोगों को आवेदन करना है वो लोग आवेदन कर सकते हैं दोस्तों। इसका भी डेट दिया हुआ है कि date of submission of online application जो कि आपका 17 सितंबर 2022 से लेकर ये 8 अक्टूबर 2022 तक आपका online application form fill up कर पाएंगे। और इसमें टेंटेटिव एग्जाम की बात करें तो देखिए यहाँ पे दिया हुआ है दिसंबर 2022 में आपका टीयर 1 का एग्जाम लिया जाएगा। अब इसमें हम देखेंगे कि इसमें कौन-कौन सा पोस्ट है और खासकर इसका सैलरी। देखिए दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं पोस्ट की बात करें तो पे लेवल 8, ठीक है। और इसमें अगर बात करें सैलरी तो देख सकते हैं 47,600 से लेकर 1,51,100 के बीच सैलरी होगा। और इसमें केवल दो ही पोस्ट है दोस्तों, आप देख सकते हैं नंबर 1 और नंबर 2। नंबर 1 में जो है वो है असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर, ठीक है, ये डिपार्टमेंट में होगा, देख सकते हैं Indian audit and account department under CAG CAG, ठीक है। और ये जो है दोस्तों ये ग्रुप बी का गैजेटेड पोस्ट है और इसमें उम्र आपका 30 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और दूसरा जो है वो है असिस्टेंट अकाउंट ऑफिसर, ये है आपका डिपार्टमेंट में जिसमें होगा वो है Indian audit and accountant department under CAG, इसमें भी ये भी ग्रुप बी का है और ये भी गैजेटेड है और ये भी नॉट एग्जिस्टिंग 30 इयर्स यानी 30 वर्ष से ज़्यादा आपका उम्र नहीं होना चाहिए। और इसमें सैलरी आप देख सकते हैं इन दो पोस्टों में जो सैलरी है वो सबसे हाई है SSC सीजीएल में दोस्तों, ठीक है। और इसके बाद अगर बात करें हम तो यहाँ पे देख सकते हैं नंबर 2 में पे लेवल 7 में कौन-कौन सी जॉब है और इसमें सैलरी क्या है। पे लेवल 7 में देख सकते हैं 44,900 से लेकर 1,42,400 के बीच आपका सैलरी होगा। और इसमें कौन-कौन सा पोस्ट है आप देख सकते हैं असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर, ये है सेंट्रल सेक्रेटेरिएट सर्विस, ये ग्रुप बी है दोस्तों और ये आपका नॉन गैजेटेड है। ऊपर में जो दो है वो गैजेटेड है, ये नॉन गैजेटेड है और इसमें उम्र जो है वो 20 से 30 वर्ष इसमें एज होना चाहिए। यहाँ पे चौथा नंबर देख सकते हैं assistant section officer intelligence bureau यानी आईबी में, ठीक है, ये भी ग्रुप बी है दोस्तों, ये भी नॉन गैजेटेड ही है, ठीक है। यानी गैजेटेड की बात करें तो सिर्फ यहाँ पे दो ही पोस्ट है जो गैजेटेड है और ये भी आपका 30 वर्ष से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, यहाँ पे देख सकते हैं आईबी में, यानी आईबी का जॉब है इसमें।
फिर आता है पांचवा नंबर असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर, ये सब के सब एएसओ वाला पोस्ट है दोस्तों। ये है मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे, ये बस है खाली डिपार्टमेंट अलग अलग है। इसमें मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे में देख सकते हैं ग्रुप बी, ये भी नॉन गैजेटेड और ये भी 20 से 30 वर्ष के बीच उम्र आपका होना चाहिए, इससे अगर ज़्यादा नहीं होना चाहिए। नंबर छठा assistant section officer ministry of external affairs में आपका जॉब लगेगा। ग्रुप बी का है, नॉन गैजेटेड है, 20 से 30 वर्ष इसमें भी उम्र दिया होना चाहिए। और सातवां जो है assistant section officer A F H Q, और ये भी है ग्रुप बी का और ये भी नॉन गैजेटेड है, 20 से 30 वर्ष। और ये जो जितने भी पोस्ट है दोस्तों एएसओ का, इसमें सैलरी आप देख सकते हैं यहाँ पर चौवालीस हज़ार नौ सौ से लेकर एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ के बीच आपका सैलरी होगा। अब आठवां नंबर देखते हैं दोस्तों। देखिए आठवां नंबर भी जो है वो भी एएसओ का ही पोस्ट है, यानी असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर, डिपार्टमेंट अलग है। देख सकते हैं ये है ministry of electronics and information technology, ये भी ग्रुप बी का है और इसमें भी salary as it is same मिलेगा, यानी पे लेवल सेवन का, और इसमें भी उम्र थर्टी से आपका ओवर नहीं होना चाहिए। नौवां नंबर देख सकते हैं असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर, ये है अदर मिनिस्ट्री डिपार्टमेंट ऑर्गेनाइजेशन, यानी किसी भी मिनिस्ट्रियल डिपार्टमेंट ऑर्गेनाइजेशन में आपको जॉब एएसओ का मिलेगा और ये भी ग्रुप बी है, नॉन गैजेटेड है, इसमें भी तीस वर्ष से ज़्यादा उम्र नहीं होना चाहिए। दसवां नंबर देख सकते हैं इंस्पेक्टर ऑफ इनकम टैक्स, यानी इनकम टैक्स में इंस्पेक्टर देख सकते हैं डिपार्टमेंट सीबीडीटी, और ये ग्रुप सी का पोस्ट है दोस्तों, ठीक है, बट सैलरी आपको पे लेवल सेवन का ही इसमें भी मिलेगा और ये नॉट एग्जिटिंग थर्टी ईयर्स, तीस वर्ष से ज़्यादा उम्र नहीं होना चाहिए। फिर देखिए ग्यारहवां number inspector central excise CBIC में आपको मिलेगा और ये भी ग्रुप बी नॉन गैजेटेड, इसमें भी तीस वर्ष से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। फिर देखिए इंस्पेक्टर का अच्छा खासा पोस्ट है, इंस्पेक्टर प्रिवेंटिव ऑफिसर, ठीक है, ये भी ग्रुप बी का ही है और इसमें भी तीस वर्ष से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। फिर देखिए तेरहवां नंबर इंस्पेक्टर एग्जामिनर, ठीक है, ये भी ग्रुप बी है और ये तीस वर्ष से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। चौदहवां नंबर देखिए असिस्टेंट इन्फोर्समेंट ऑफिसर, ये जो है ये भी ग्रुप बी का है और ये भी है अप टू थर्टी ईयर्स आपका उम्र होना चाहिए, पे लेवल सेवन इसमें भी है। पंद्रहवां नंबर बात करें दोस्तों सब इंस्पेक्टर की वैकेंसी, देखिए सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन यानी सीबीआई में, सीबीआई में इसमें जॉब लगेगा सब इंस्पेक्टर का और ये है ग्रुप बी का पोस्ट है दोस्तों, 20 से 30 वर्ष आपका उम्र होना चाहिए, सैलरी पे लेवल सेवन वाला इसमें भी मिलेगा। सोलहवां नंबर इंस्पेक्टर पोस्ट, देखिए किसमें है, डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट यानी मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन में इंस्पेक्टर पोस्ट का, ये भी ग्रुप बी का पोस्ट है और ये भी 30 वर्ष से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। सत्रहवां नंबर इंस्पेक्टर किसमें ना, central bureau of narcotics ministry of finance में ग्रुप बी का पोस्ट है दोस्तों और इसमें भी 30 वर्ष से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। यानी कुल मिलाकर अगर देखा जाए दोस्तों तो ये जितने भी पोस्ट है सब के सब एक तरह से क्लास वन पोस्ट है दोस्तों, ठीक है। अब आते हैं हम लोग अगला पे लेवल यानी पे लेवल सिक्स में कौन कौन सा जॉब आता है। देखिए पे लेवल सिक्स में जो सैलरी होगा दोस्तों वो है पैंतीस हज़ार चार सौ से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ के बीच आपका सैलरी होगा, जो कि पे लेवल सिक्स में आता है। और इसमें कौन कौन सा पोस्ट है देख सकते हैं, अठारहवां नंबर असिस्टेंट का पोस्ट है, ये है अदर मिनिस्ट्री डिपार्टमेंट ऑर्गेनाइजेशन, ये मिनिस्ट्रियल डिपार्टमेंट ऑर्गेनाइजेशन में आपको जॉब लगेगा असिस्टेंट का, और ये भी ग्रुप बी का ही पोस्ट है दोस्तों। सैलरी पैंतीस हज़ार चार सौ से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ के बीच होगा, और इसमें भी उम्र जो है आपका थर्टी ईयर्स को क्रॉस नहीं करना चाहिए, तभी जाकर आप इसको भर पाएंगे या योग्य होंगे इस पोस्ट के लिए। उन्नीसवां नंबर देखिए, divisional accountant officer under CAG, ये कैग में मिलेगा, ये भी बहुत अच्छा जॉब है दोस्तों, और ये भी ग्रुप बी का पोस्ट है और इसमें भी तीस वर्ष से ओवर नहीं होना चाहिए। फिर देखिए बीसवां नंबर सब इंस्पेक्टर का पोस्ट, किसमें ना नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी एनआईए, आप लोग देखते होंगे आए दिन समाचार में एनआईए का नाम सुने ही होंगे। तो सब इंस्पेक्टर का पोस्ट है ग्रुप बी, और ये भी तीस वर्ष अप टू थर्टी ईयर्स तक होना चाहिए उम्र। इक्कीसवां नंबर देखिए सब इंस्पेक्टर जो कि है जूनियर इंटेलिजेंस ऑफिसर, ठीक है, narcotic central bureau MHA ministry of home affairs में, ये भी ग्रुप बी का पोस्ट है और इसमें भी जो आपका है थर्टी ईयर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और बाईसवां नंबर देखिए जूनियर स्टैटिकल ऑफिसर, ये ministry of statistics and programme implementation group B का पोस्ट है और ये भी थर्टी टू ईयर्स, देखिए इस पोस्ट में आपका उम्र थर्टी टू तक दिया गया है, ठीक है। हालांकि इसमें एक, एक अलग एग्जाम भी होता है, यानी पेपर थर्ड जो होता है दोस्तों इसी में होता है, स्टैटिक्स का पेपर होता है। और इसमें भी सैलरी देख सकते हैं पैंतीस हज़ार चार सौ से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ के बीच सैलरी होगा। ये सारा पोस्ट जो है ये पे लेवल सिक्स में आता है। अब आते हैं पे लेवल फाइव में। देखिए पे लेवल फाइव वाला जो है वो है उनतीस हज़ार दो सौ से लेकर बिरानवे हज़ार तीन सौ के बीच इसमें सैलरी होगा। और इसमें जो है देखिए पोस्ट कौन कौन सा है, तेईसवां नंबर देख सकते हैं, ऑडिटर का पोस्ट है दोस्तों, ये है ऑफिस अंडर कैग, ये ग्रुप सी का पोस्ट है, ठीक है। और इसमें उम्र 18 से 27 वर्ष के बीच आपका उम्र होना चाहिए। फिर देखिए चौबीसवां नंबर ऑडिटर, ये भी है ऑफिस अंडर सीजीडीए, अलग अलग डिपार्टमेंट है और ये भी ग्रुप सी का पोस्ट है दोस्तों। और इसमें देख सकते हैं 18 से 27 वर्ष के इसमें भी उम्र होना चाहिए। पच्चीसवां नंबर फिर देखिए ऑडिटर का है, अदर मिनिस्ट्रियल डिपार्टमेंट में ऑडिटर के लिए ग्रुप सी, ये भी सेम रखा गया है। एज उम्र की बात करें, छब्बीसवां नंबर देख सकते हैं अकाउंटेंट जो कि है ऑफिस अंडर कैग, इसमें भी ग्रुप सी का पोस्ट है और ये भी आपका देखेंगे तो 18 से 27 वर्ष के बीच आपका उम्र होना चाहिए। फिर सत्ताईसवां नंबर देखिए, फिर अकाउंटेंट का पोस्ट है, ये है कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स, ये भी ग्रुप सी का पोस्ट है और 18 से 27 के बीच उम्र होना चाहिए। और ये जितने भी जॉब है दोस्तों ये पे लेवल फाइव में आता है, यानी उनतीस हज़ार दो सौ से लेकर बिरानवे हज़ार तीन सौ के बीच आपका सैलरी होगा। अट्ठाईसवां नंबर देख लीजिए, यहाँ पर अकाउंटेंट जूनियर अकाउंटेंट का पोस्ट है, अदर मिनिस्ट्रियल डिपार्टमेंट में आपको जॉब मिलेगा और ये भी ग्रुप सी का पोस्ट है और ये भी उम्र सेम रखा गया है। यानी तो अगर देखा जाए दोस्तों यानी मिनिस्ट्रियल डिपार्टमेंट में ज़्यादातर जॉब मिनिस्ट्रियल डिपार्टमेंट में है, ठीक है। अब आते हैं पे लेवल फोर में, जो कि आप देख सकते हैं पच्चीस हज़ार से लेकर इक्यासी हज़ार एक सौ के बीच सैलरी होगा, पे लेवल फोर। और इसमें जो पोस्ट है दोस्तों वो देख सकते हैं, उनतीसवां नंबर पोस्ट देखिए, पोस्टल असिस्टेंट सॉर्टिंग असिस्टेंट जी को जो कि है department of post ministry of communication में, ग्रुप सी का पोस्ट है और इसमें भी सेम 18 से 27 वर्ष रखा गया है उम्र। तीसवा नंबर देख सकते हैं senior secretariat assistant upper division clerk in UDC में, ये देखिए central government office ministry of other than C S C S cadres में मिलेगा। ये भी ग्रुप सी का है और ये भी उम्र सेम रखा गया है। इकतीसवां नंबर देखिए सीनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट, ये आपको मिलेगा job ministerial engineering service ministry of defence में। ये ग्रुप सी का पोस्ट है दोस्तों और ये है 18 से 27 वर्ष, इसमें भी उम्र होना चाहिए। सैलरी 25,500 से लेकर इक्यासी हज़ार एक सौ के बीच आपका सैलरी होगा। बत्तीसवां नंबर देखिए दोस्तों टैक्स असिस्टेंट, देखिए ये सीबीडीटी में टैक्स असिस्टेंट का ये ग्रुप सी का पोस्ट है और 18 से 27 बीच के बीच आपका उम्र होना चाहिए। सैलरी पे लेवल जो फोर है वही मिलेगा इसमें भी। 33 टैक्स असिस्टेंट देख सकते हैं सीबीआईसी में, ये ग्रुप सी का पोस्ट है और इसमें भी सैलरी आपका सेम मिलेगा यानी पे लेवल फोर। चौंतीसवां नंबर दोस्तों सब इंस्पेक्टर का वैकेंसी किसमें न, ये डिपार्टमेंट है central bureau of narcotics ministry of finance में आपको मिलेगा सब इंस्पेक्टर का और ये भी ग्रुप सी का पोस्ट है। इसमें सैलरी की बात करें तो ये पे लेवल फोर में आता है, ठीक है, यानी 25,500 से लेकर इक्यासी हज़ार एक सौ के बीच आपका सैलरी होगा। और पैंतीसवां नंबर जो है वो है अपर डिविजनल क्लार्क और ये देख सकते हैं किसमें किसमें मिलेगा, general border road organisation MOD mode में ग्रुप सी को पोस्ट है। इसके अलावा बात करें तो देख सकते हैं post is only for male candidates with higher physical and medical standard given, ठीक है, यानी ये जो पोस्ट है दोस्तों अपर डिविजनल क्लार्क जो कि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन में होगा, इसमें आपका कुछ फिजिकल यानी फिजिकल क्राइटेरिया के हिसाब से ही ये जॉब आपको मिलेगा। अगर आप इसमें क्वालिफाई करते हैं तो फिजिकली भी आपको फिट होना पड़ेगा, कुछ स्टैंडर्ड मेडिकल स्टैंडर्ड है वो क्वालिफाई करना पड़ेगा तब मिलेगा। और ये भी ग्रुप सी का है और इसमें भी उम्र अठारह से सत्ताईस रखा गया है और ये भी जो सैलरी होगा इसमें पे लेवल फोर का ही इसमें सैलरी मिलेगा। तो दोस्तों ये रहा SSC सीजीएल, ठीक है, SSC सीजीएल के जितने भी पोस्ट है उसके बारे में बता दिए और साथ ही हर पोस्ट का जो पे लेवल है और सैलरी उसके बारे में जानकारी दिए।
तो दोस्तों अगर ये वीडियो आप सभी को अच्छा लगा हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा और अपने दोस्तों में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। Thank you.